हलो दोस्तो स्वागत है हमारे YouTube चैनल में और आज की क्लास में हम लोग करने वाले हैं मैपिंग नार्थ और साउथ अमेरिका कॉंटिनेंट की यानि मैपिंग की प्रेक्टिस करने वाले हमने आपको कल की क्लास में बताया था कि हमा लेडी जो physical और political mapping है दोनों continent की complete कर चुके हैं अब हम दोनों की एक साथ mapping करने वाले हैं यानि उस mapping की practice करने वाले हैं वो भी blank page पे तो यानि blank map में आप ये देख सकते हैं इन दोनों continent के बारे में हमने physical और political mapping की है जिसमें एक है North America continent और एक है अगर आपने वो वीडियो भी तक नहीं देखे तो आप playlist में जाकर वहाँ से देख सकते हैं four videos है यानि North America continent के दो वीडियो physical और political mapping और South America continent की physical और political mapping के भी दो वीडियो हैं तो इस प्रकार से चार वीडियो में हमने इन दोनों continent को cover किया है और आज हम इन ही की practice करेंगे blank map पे तो चलिए start करते हैं आज की glass को और सबसे पहले इसमें देखते हैं यह देखे एक blank blank map है हमारा सामने जिसमें कुछ भी लिखा हुआ नहीं है अब इसमें हम mapping करेंगे जो भी हमने पढ़ा है physical पहले और फिर political तो यह देखे नार्थ अमेरिका का यह map है इसमें हम एक तरफ से जो चीजें हैं उनको देखते हुए चलते हैं जो भी geographical structure हैं उनको देखते हुए चलते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे सागर और जो खाड़ियां पड़ती हैं यानि जो गल्फ हैं यानि Pacific Ocean और Atlantic Ocean दो यह बड़े-बड़े महासागर है जो दोनों तरफ इस्तित हैं नार्थ अमेरिका कॉंटिनेंट के और फिर आ जाते हैं जो C यहां पर इस्तित है तो देखे यहां पर आपको मिलेगा Bering Sea यहां पर इस्तित है Bering Sea और फिर उपर जाएंगे तो इस वाले एरिया में आपको मिलेगा Buford Sea बिवफोर्ट Sea मिलेगा उपर वाले एरिया में और फिर आप जब इधार आएंगे तो यहां पर आपको मिलेगा Labrador Sea और यह Greenland वाला एरिया है जो कि Denmark के अंडर आता है वसे Geographically तो यह North America का पार्ट है बट Political रूप में यह Denmark का पार्ट है जो यह Greenland है यह वाला एरिया यह Greenland वाला एरिया तो यहां पर हमने देखा Labrador Sea और अब यहां पर हम को मिलता है Sargasus Sea जो कि एक Open Sea सारgasus Sea यानि इसी बर्मूडा ट्रेंगल वाले एरिया में यहां पर इस्तित है कौन सा सी सारgasus Sea अब हम देख लेते हैं तो यह जो हमको दिख रही है खाड़ी खाड़ी यह गल्फ मतलब होता है तीन तरफ से इस्तल से गिरी हुई और एक तरफ से जल से गिरी हुई तो यह है Hudson यानि यह है Hudson की खाड़ी यह हो गई हमारी Hudson की खाड़ी और इधर जब आप आएंगे यह नीचे वाली जो एरिया है यह है मेक्सिको की खाड़ी यह कौन से खाड़ी यह है Bay of Mexico और फिर जब आप इधार आएंगे तो यह वाला जो एरिया है यह सक्रासा है यह है California की खाड़ी तो देखें हमने देखा Hudson की खाड़ी मैक्सिको की खाड़ी और फिर यह इधर California की खाड़ी तो ये तीन जो हमारी main यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी और ये जो state जिससे ये part अलग हो रहा है इसको कहते हैं bearing state और इस्तित जो c है bearing c है और यही पर इस्तित है bearing state यानि bearing जलसंदी तो यह हमारी mapping हो गई यानि जो आसपस इस्तित जो भी महासागर थे जो भी सागर थे जो भी खाडियां थी सभी के बारे में हमने discuss कर लिया अब यहाँ पर देखते हैं जो mountain है यानि जो परवस संकला है तो देखे हमने आपको बताया था यहाँ पर यहाँ पर इस वाले area में कौन सा mountain इस्तित है तो इस वाले area में इस्तित है rocky mountain तो western part में इस्तित है rocky mountain और इधर आपको मिलेगा इस वाले area में यानि जो eastern part है यहाँ पर भी एक परवस संकला इस्तित है जिसे कहा आजाता है अपलेसियन अपलेसियन mountain तो देखे दो एक बड़ी परवस संकला है नौर्थ अमेरिका continent में जिसमें एक है rocky mountain जो इधर western वाले area में इस्तित है और एक है अपलेसियन mountain जो की eastern वाले area में इस्तित है तो यह all over mapping हो गई mountain की और उसके साथ ही साथ जो भी आसपास इस्तित बड़े महा सागर थे सागर थी उनके बारे में हमने देखा अब हम आगे देख लेते हैं जो और कुछ बचे हुए हमारी structure है उनको एक अलग मैप में तो इसमें हमारे जो आते हैं बीच में हमको यहाँ पर देखने को मिला था colorado platew यहाँ पर इस्तित थे यहाँ पर इस्तित थे इस वाले area में और इसी के पास में यहाँ पर आपको मिलेगा area prairie यानि जो grasslands है वो इस वाले area में पाय जाता है जिन्हें खाया जाता है prairie देखिए जो नार्थ हमेरिका कॉंटिनेंट में जो भी गास के मैंदान है उन्हें prairie का जाता है और साथ हमेरिका में पंपास का जाता है तो अलग-अलग नाम होते हैं अलग-अलग जगे में हमने आपको जाना जाता है हमने आपको ट्रिक भी बताई थी इनको याद करने की तो इनको याद करने की ट्रिक थी Homes, Homes का मतलब Huron Lake, Ontario Lake, Michigan Lake, Erie Lake और Superior Lake तो ये पांच लेक हैं जिनको कहा जाता है Great Lakes तो ये इस वाले एरिया में इस्तित हैं ये देखें जो ग्लू वाला पार्ट है यहीं पर इस्तित है Great Lakes और इनको याद करने की ट्रिक है Homes से हम इसको याद कर सकते हैं और इनमें अब बताईए पांच में कौन सी ऐसी लेक है जो पूरी तरीके से USA में इस्तित है बाकी चार कनाड़ा और USA के बीच में बार्डर बनाती है तो इनमें जो मिसीगन लेक है यादि जो लेक मिसीगन है ये पूरी तरीके से USA में इस्तित है बाकी जो four lakes है वो बार्डर बनाती है USA और कनाड़ा के बीच में तो ये भी देखिए हमारे आलोबर मैपिंग हो गई यानि जो भी ग्रास लेंड से जो भी प्लैट्व थे उनके बारे में भी हमने देखा और फिर यहां पर नदियां भी है कई सारी जिन में एक नदी है मिसिसिपी रिवर तो मिसिसिपी रिवर इधर से इस प्रकार से निकलत भी और नीचे यहां पर मिलती है गल्फ ओफ मैक्सिको में तो यह एक हमारी दिवर हो गई तो इस प्रकार से जो फिचकल मैपिंग है नार्थ अमेरिका की कंप्लीट होती है यही में पॉइंट थे जिनको हमको पता हुना चाहिए मैप में यह कहां पर इस्तित है अब चोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे होंगे क्योंकि हमने काफी जूम लिया है यहां पर लिया और इधार आपका इस्तित है पैसी को सियन और इधार ऐटलांटिक बट इसके पास यानि सेंटल अमेरिका वाली एरिया के पास पढ़ता है कारेबियंसी कारेबियंसी जहां पर और कई सारे चोटे-चोटे जो ऑई-लैंड्ड से वह इस्तित है जिनमेरिका है क्यूबा है और भी कई सारे जो चोटे-चोटे माइसले आसे यहां पर इसतीत है लेकिन हमने आपको बताया था जिनको सेंटरल अमेरिकन कंट्री कहा जाता है सेवन कंट्री इस प downtrichten पूरे सेंट फिर है ग्वाटेमाला के बाद फिर है हॉंडूरास तीन हो गए मारे फिर है एल सलवाडोर और फिर है निकारागुआ और फिर है कोश्टारिका और सबसे आखरी में आपको मिलेगा पनामा जहां परिस्तित है पनामा कैनल और पनामा जलसंदि से ही जो नूर्थ अमेरिका है वो South America से अलग होता है यानि दोनों यहाँ पर अलग हो जाते हैं जो Central America वाला पार्ट है ये North America का ही पार्ट है यानि जो Central America है ये North America continent के ही अंडर आता है यानि उसी के साथ इसको पढ़ाया पढ़ाया जाता है क्योंकि जो ये Central America वाला रेजियन है ये South America से अलग होता है पनामा जलसंदी की द्वारा तो इसलिए यहां तक North America का पार्ट माना जाता है फिर उसके बाद South America का जो पार्ट है वो शुरू होता है अब चलिए political map देख लेते हैं North America का तो यहां पर देखे हमने आपको बड़े-बड़े जो यहां पर countries थी थे उनके बारे में बताया था जो कि एक समू है फेडरेशन है तो यह यह वाला जो रीजन है यह Alaska वाला रीजन है हमने आपको बताया था यह पहले रूस का पार्ट हुआ गरता था फिर इस समय यह USA का पार्ट है और फिर यहां से यह जो लाइन गई है इस तरफ यह है पूरा कनाड़ा वाला रीजन जो की सबसे बड़ा कंट्री है इस नौर्थ अमेरिका कॉंटिनेंट का और यह Hudson Bay है उसके आसपास ही यह जो इस्तित है यह वाला एरिया हमने आपको बताया था किसका एरिया है यह है Canadian Sealed यह है Canadian Sealed यानि जहाँ पर भारी मात्रम जो मिनल्स है वो मिलते हैं तो Canadian Sealed कहाँ पर इस्तित है तो यह Hudson Bay के 30 यह वाले इस्तित है Canadian Sealed और फिर यह नीचे आप एक और बाड़र देख रहे होंगे तो यहाँ से यह जो बीच वाला इस्ता है यह है पूरा USA संयुक्त राज्य अमेरिका और नीचे यहाँ तक यहाँ तक यह जो पार्ट अब देख रहे हैं यह है Mexico तो यह बेसिकली तीन पार्ट में ही बटा हुआ है चार पार्ट में यानि अलास्का वाला रीजन Canada, USA और Mexico यह पूरा North continent इस प्रकार से बटा हुआ है और USA में अगर बात करें जो हम कुछ City के बारे में हमने पढ़ा था कई सारे जो Famous City थे USA के जिनमें यहाँ पर आपको मिलेगा Washington DC जो की राजधानी है इस USA की और फिर यहीं पर मिलेगा आपको New York और इस तरह आएंगे तो आप California के खाड़ी के पास आपको मिलेगा California जिसे Silicon Valley of USA कहा जाता है यानि जो Facebook हैं सभी के जो मुख्याले है Google के वो सभी यहाँ California में ही इस्थित है और यह वाला जो एरिया है यह वाला एरिया है Florida यानि Miami तट यहाँ पर इस्थित है और जो NASA के जो आफिस हैं वो भी यहाँ यानि NASA जो एजंसी है SpaceX एजंसी है वो सभी यहाँ पर है यहीं से जो सेटेलाइट है वो लांच किया जाते है तो यह Florida वाला एरिया है यह हो गए आपका New York, Washington और इस जगह भीज में आपको Texas वाला एरिया देखने को मिलेगा तो यह famous जो city है USA के वो भी हमने आपको बता दिये तो यह political mapping भी complete होती है North America continent की चलिए आगे बढ़ते हैं अब देखते है South America continent की physical mapping तो यह देखेंगे पहले से ही इसमें जो border है वो बटे हुए बट पहले हम इसकी थोड़ी सी physical mapping देखेंगे फिर हम देखेंगे जो यानि political mapping है जो country इस्ती थे उनके बारे में तो सबसे पहले अगर हम इसमें बात करें तो इधर इसमें भी दच्छिन Pacific Ocean आता यानि Pacific Ocean वाला ही पार्ट है और इधर Atlantic Ocean है तो यह दो Ocean यहाँ परिस्ती थे और फिर बात करें तो यहाँ पर एक परवसंखला है पूरे आपको इस वाले region में थोड़ा सा हम color change कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पर फिर आपको समझ भी नहीं आएगा तो यह देखिए जो green वाला पार्ट है यह पूरा किनारे यह है एंडीज परवत एंडीज परवत माला यहाँ पर color थोड़ा सा हम डार करते हैं कोई तो इंडीज परवत माला इस पूरे किनारे में इस थी था यानि जो सबसे बड़ा सबसे लंबा mountain है पूरे वर्ड का तो वो यहाँ पर इस थी थै इस side आपको यह देखने को मिलेगा और फिर यहाँ पर हमने पढ़ा था highlands के बारे में देखे यह वाला जो area है यह जो region है यह है गुयाना हाइलेंड यानि गुवाना उचभूमी दो उचभूमियों के बारे में हमने पढ़ा था, दो highlands के बारे में पढ़ा तो जिनमे एक थी गुआना हाइलेंड और एक थी ब्राजिलियन हाइलेंड तो ये जो एरिया है ये वाला पूरा एरिया ये है ब्राजिलियन हाइलेंड यानि ब्राजिलियन उच्छ भूमी तो दो हाइलेंड्स हमने देखे गुवाना उच्च भूमी ब्राजिलियन उच्च भूमी उसके बाद एंडीज परवतमाला जो की किनारे किनारे इस्तित है और फिर इस वाले एरिया में ये जो आप एरिया देख रहे हैं इसी जगह इस्तित है वोलिवियन प्लैट्टिव यहनी जो पठार है वोलिवियन जो पठार है वो यहाँ पर इस्तित है इस वाले एरिया में इस्तित है और ये नीचे जो अर्जेंटिना वाला एरिया है यहांपर आपको मिलेगा Pampas घास के मैदान Pampas Grassland इस वाले एरिया में इस्थित है हमने आपको बता है जब पीछे भी North America continent हमने पढ़ा तो वहाँ पर हमने देखा था तो वहाँ पर इने Prairie का आ जाता है Grasslands को और जो South America region है इसमें इनको Pampas का आ जाता है तो ये मैपिंग हो गई आप मगले मैप में जो रिवर्स हैं और जो डिजर्ट हैं उनके बारे में देख लेते हैं तो इसमें हम देखते हैं जो हमारी डिजर्ट है देखिए यहां पर इस्थित है वोलिवियन प्लेटिव इस जगे इस्थित हो गया तो इस जगे इस्थित है आपका अटा कामा डिजर्ट इस जगे आपका अटा कम डिजर्ट इस्थित है इस वाले एरिया में और ये जो नीचे वाला एरिया है इसमें है आपका पेंटागोनिया मरस्थल यानि पेंटागोनिया डिजर्ट इस वाले एरिया में इस्थित है नीचे वाले एरिया में और आप हमारी बच्चती है इसमें रिवर्स यानि जो नदीयां है तो दो नदीयों के बारे में हमने पढ़ा था orenico और amazing आप आपर देख लेते हैं तो जो imagine river है ये ंडीज प्रवस से निकल के Caribbean Sea में मिलती है तो यह यहाँ से निकलती हुई इस परकाड से Brazil से जाती हुई और Caribbean Sea में यहाँ पर मिल जाती है और हमने आपको बताया था जहाँ पर मिलती है यह है equator वाला region तो equator वाला region होने करण यहाँ पर temperature ज्यादा रहता है जिससे यहाँ पर बारिस भी बहुत होती है तो यह वाला जो एरिया है बीच वाला यह रेन फॉरिस्ट वाला एरिया है यानि जिसे ही हम अमेजन रेन फॉरिस्ट कहते हैं यानि अमेजन के जंगल जो की 20% oxygen प्रवाइट करते हैं पूरे वर्ड को इसी दिने लंग्स ओफण तो भी क हम इनकी political mapping आप करते हैं जो country यहाँ पर पढ़ते हैं उनको देख लेते हैं तो हमने आपको बताया था यहाँ पर 12 independent country इस्तित हैं बाकी कई सारी islands हैं जो किसी अन्य देश के अंडर में आते हैं किसी ने किसी देश के वो अंडर में आते हैं और जो 12 independent country हैं उनके बारे में देख लेते हैं जिनमें सबसे बड़ा जो यहाँ का country है वो है ब्राजील देख सकते हैं आप पूरी बाडर पहले से ही इसमें बनी हुई हैं और फिर यहाँ पर आपको मिलेगा सूरी नाम सूरी नाम जो की इस continent का सबसे छोटा देश है और फिर यहाँ पर आपको मिलेगा गुयाना और फिर यह जो एरिया है यह है वेनेजीवला वाला एरिया है फिर यह जो किनारे आपको देखने को मिलता ह ये है चिली ये है आपका अर्जेंटीना और यहां पर आपको देखने को मिलेगा उरुग्वे और ये है पराग्वे और फिर आप जब इदर आएंगे ये आपका अर्जेंटीना हो गया चिली हो गया और ये जो है ये है वोलिविया नहीं पर हमने पढ़ा था ना वोलिविय प्लेटिव तो यह है वोलिविया चिली हो गया अर्जेंटीना औरुग्वे पराग्वे ब्राजील सूरी नाम गुएना वेनेजेवला अब यहां पर यह वाला जो कंट्री है यह है पेरू यह कंट्री है पेरू और फिर यह आप जो देख रहे हैं यह है इक्वाडोर और यह वाला रीजन है कोलंबिया तो देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस गेरा बारा बारा कंट्री हो गए हमारे पूरे जो कि इंडिपंडेंट कंट्री है मैप में आप सभी को अच्छी तरीके से कंप्लीट कर चुके होंगे हम देखिए यहां पर यह जो एर अर्जेंटीना औरुग पराग्य और ब्राजील इस प्रकार से जो 12 कंट्री हैं वो यहां पर कंप्लीट होते हैं तो देखिए हमने आज के सेशन में इसकी प्रैक्टिस की यह जो भी इंपोर्टेंट पॉलिटिकल और जियोग्राफिकल इस्ट्रुक्चर थे सभी के बारे में डिसकस कर लिए आपको अच्छी तरीके से चीजें तयार हो गई होगी इन दोनों कॉंटिनेंट की तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अब हम करेंगे अफ्री का कॉंटिनेंट की मैपिंग और इस प्रकार से जो हमारी मैपिंग वाली सीरीज है वो कॉंटिन्यू चलती रहेगी तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद